34 गड़ की राज़तारी रायपूर इस्तेत एनेच MMI में परती दिन सुमिधाओं में वर्धियों होती जा रही है दिन परती दिन अपने कुछल और बिश्यसक्यों की टीम के साथ ने तुने हाय आमराच रही है एनेच MMI नारायन सुपर स्पेसिलिटी अस्पिताल में नियमित रूप से कार्डियक प्रिकुरियाएं की जाती हैं अस्पिताल में हाइबरेट तेवर प्रिकुरिया से आपरिशन किया गया चिकितसा उपलब्दी में एक जटिल हाइबरीट कार्डियक के माध्यम से एक मरीज की जान बचाए गई एक मरीज हॉस्पिटल पहुचा था जिससे अस्पताल में अचानक छाती और पीट में दर्थ होने लगा जिसके बाद मेडिकल टीम ने उसके इस्तिती का व्याफक मुल्यांगन किया गया इस सेल चिकितसा में डाक्टर पी के हरीकुमार डाक्टर सुनील गुनियाल के मार्क दर्शन में इंटर्वेंशनल कार्डिलोजिस्ट मरीज ने सीटी सहित इमेजिंग अध्यनों के एक श्रिंखला से गुजरना शुरू किया चतिस गण पहली बारा ऐसा हुआ है कि जब इस प्रकार की सेल चिकितसा हुआ है अच आज हम यहां पर is conference कर रहे है एक पेशन के बारे में डिसक्यस और इंफॉर्मेशन देने के लिए तो यह जो हमने केस किया है यह फॉर्स टाइम एक हाईबिड प्रोसिजर किया है बसे तो हम इस तरह की जो विमारी है जिसे हम हम एलोटिक डिसेक्शन कहते हैं चार-पांस साल से ऐसे पेशेंट काम हिलाज कर रहे हैं और यह जो पेशेंट थे और यह जो विमारी थी थोड़ी सी डिफरेंट थी इसमें यह हुआ कि एक पेशेंट हमारे पास आए जिनकी उमर अटालीस साल थे और इन्हें बहुत लंबे समय से ब्लड पेशर था जो थोड़ा सा अंकंट्रोल हुआ करता था तो यह हमारे पास आए कोई चेस्ट पेइंग, पीट में दर्थ, पीट में दर्थ ऐसे करके आए थे हैं आपे पिर जब हमने देखा हमने यह पाया कि इनका बहुत ब्लड पेशर बहुत हाई था इनके कुछ खोइन की भी ओर पी देखार है दो जब आए इसस के अट में तो इसमें दानायख़ लिघा था था तो यह हम बहुत प्रिसाइजली इसमें यह प्रोसीजर कर बाएं। तो कैतलब में ले जाके फिर हम ने प्रोसीजर किया। इसके बाद फिर यह प्रोसीजर किया जिसको हम T-WAR कहते हैं। तो इस टिवार में हम एक स्टेंट ग्राफ डालते हैं। जो वह दरार है उसको ठीक किया जाता है। तो यह करने के बाद सक्सेसफुली पेशन को फिर हमने काडेक आईसी में शिफ्ट किया।